snake bite अगर हम वर्ल्ड की बात ना करके खाली अपने इंडिया की ही बात करें तो सालाना हमारे इंडिया में ही लगभग अट्ठावन हजार से भी ज्यादा लोग मारे जाते हैं सांप काटने की वजह से। और इसका सबसे बड़ा कारण ये है कि हमें ये ना पता होना कि सांप काटने के बाद करे क्या। देखिए, हम सबको ये समझना चाहिए कि सांप एक ऐसा जीव है जो कभी भी और किसी को भी काट सकता है, लेकिन हम में से ना के बराबर लोगों को पता होता है कि सांप काटने के बाद एक्चुअल में करना क्या होता है। अभी आप ये हैरान कर देने वाला वीडियो देखो, अगर इंसान के खून में एक बूंद भी जहर डाल दिया जाए तो उसका खून कुछ इस प्रकार से जम जाता है। लेकिन सांप काटने से आपको ज्यादा घबराना नहीं है, क्योंकि सबसे पहले तो आप ये जान लो कि धरती पर जितने भी सांप मौजूद हैं उसमें 100 परसेंट में से 70 परसेंट तो जहरीले होते ही नहीं हैं। हाँ, पूरी तरह से नॉन वेनमस भी नहीं कहा जा सकता है, लेकिन इसके काटने से आप मरोगे नहीं। और जो 30 परसेंट सांप बेहद ही जहरीले होते हैं उनमें से ज्यादातर चांसेस होते हैं कि 15 परसेंट सांप काटते वक्त अपना जहर छोड़ते ही नहीं है, वो खाली बाइट करते हैं। इसको समझने के लिए ये इमेज आपके लिए परफेक्ट है। ये जो आप ऊपर बाइट देख रहे हो इसमें सांप ने जहर इंजेक्ट कर दिया है, और जो ये बाइट देख रहे हो इसमें सांप ने केवल काटा है, जहर को बॉडी में इंजेक्ट नहीं किया है। सांप के ऊपर ये जो दो दांत होते हैं उनके रास्ते से ही जहर बाहर आता है। अगर ये दो दांत आपके बॉडी में जरा सा भी अंदर चला जाए तो समझ लेना कि जहर आपके बॉडी में जा चुका है। लेकिन अगर सांप काट भी लेता है, अपना जहर हमारे शरीर में इंजेक्ट भी कर देता है, तो सबसे बड़ी गलती जो हम करते हैं वो है ऐसे उस एरिया को ब्लॉक कर देना, जो कि सबसे बड़ी गलती है। जब एक सांप आपके मांस में बाइट करता है तो लोग ये समझकर रस्सी बांध देते हैं कि अगर हम इसे बांध देते हैं तो खून रुक जाएगा और खून रुक जाएगा तो जहर भी रुक जाएगा, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है। पहले वो जहर आपके लिम्फेटिक सिस्टम से होकर गुजरता है, तो अगर आप रस्सी से बांधते हो तो सबसे पहले पैर के उतने हिस्से में ऐसे इडीमा डेवलप हो जाएगा, फिर ऐसे ब्लिस्टर यानी छाले पड़ने लगेंगे और पैर नीला पड़ जाएगा, और लास्ट में कंपार्टमेंट सिंड्रोम्स यानी उसमें इतना प्रेशर बढ़ जाएगा कि वह छाला फट भी सकता है। इसको अगर सीधे शब्दों में समझे तो अगर आप सांप काटने के बाद उसे रस्सी से बांधते हो तो उसको काटने की नौबत भी आ सकती है। और दूसरी बात, अगर आप फिल्में देखकर ये सोचते हो कि सांप काटने के तुरंत बाद उसके जहर को चूस कर निकाला जा सकता है, तो भाई आज ये समझ लो कि जहर को चूस कर नहीं निकाला जा सकता है। लेकिन इससे एक चीज हो सकती है, जहां पहले एक जाने जा रही थी वहां अब दो जाने जा सकती हैं। देखिए, सबसे पहले अगर सांप काटता है तो इन चीजों का ध्यान रखें, इससे ज्यादा चांसेस है कि आपकी जान बच सकती है। जैसा कि मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया है कि आपको बिल्कुल भी घबराना नहीं है। हाँ, ये बात है कि उस time situation out of control होती है, लेकिन आपको ये समझना पड़ेगा। दूसरी चीज, अगर डॉक्टर्स की माने तो जिस एरिया में सांप ने काटा होता है उसे कम से कम हिलाना चाहिए, क्योंकि जितनी तेज आप मूवमेंट करोगे उतनी ही तेजी से जहर आपके बॉडी में फैलेगा। और सबसे बड़ी बात, आपको तांत्रिक बाबाओं के चक्कर में नहीं पड़ना है। अगर आपसे हो सकता है तो जो सांप आपको काटता है उसका फोटो जरूर क्लिक करें, अगर हो सकता है तो। तीसरी बात, आपको टाइमिंग जरूर देखनी है कि आपको सांप ने कब काटा है। अगर आप इन सभी चीजों को करते हो तो ज्यादा चांसेस है कि अगर किसी को सांप काटता है तो आप उसे बचा सकते हो। वेल, ऐसे ही और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक जरूर करना।